हेलो एंड वेलकम दोस्तों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे FOLK MUSIC OF JAMMU AND KASHMIR। देखें, फोक डांसेस पे तो हम बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, फोक डांसेस पे हम बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं और आपने कई सारे फोक डांसेस जो हैं वो पढ़े भी होंगे। फॉर एग्जांपल के लिए आपने रौफ पढ़ा होगा, धुमाली पढ़ा होगा, देन आपने हिक्कत पढ़ा होगा, देन उसके बाद में आपने कुद डांस पढ़ा, भांड पात्र, भांड जश्न, ये सारे डांसेस आपने पढ़े, मैंने भी आपको पढ़ाए हैं, ठीक है, डांसेस पढ़ाए हैं। लेकिन फोक म्यूज़िक के ऊपर हम थोड़ा सा ध्यान जो है वो कम देते हैं, ठीक है। बट मेरे हिसाब से JKSSB अभी जैसे जैसे आगे आगे टाइम बढ़ेगा, ठीक है, और आपका पब्लिक सर्विस कमीशन जो है तो कंपैरेटिवली आपको उन उन चीज़ों से सवाल पूछेंगे जिस पे कोई ध्यान नहीं दे रहा, ठीक है। और मेरी हमेशा यही कोशिश होती है कि उन चीज़ों पर मैं ध्यान दूँ जिस पे कोई ध्यान नहीं दे रहा, ठीक है। आज आपके लिए मैं लेके आया FOLK MUSIC OF JAMMU AND KASHMIR। देखो, एक पहले आपको मैं बात बता देता हूँ, कुछ हमारे फोक म्यूजिक्स ऐसे हैं जो डांसेस की कैटेगरी में डाल दिए कई किताबों ने, ठीक है, डांसेस की कैटेगरी में डाल दें। दो वो डांसेस नहीं होते, वो म्यूजिक है, बट वो म्यूजिक कहीं ना कहीं उस डांस के साथ लिंक्ड है, ठीक है, और वो पर्टिकुलर डांस इस म्यूजिक पे होता है, ठीक है। इस वजह से ये भी खाम खा के समझ ले। तो कुछ ज़्यादा फोक आपके पास म्यूजिक नहीं है, फोक सॉन्ग्स नहीं है, कुछ गिने चुने ही हैं। और वो भी अगर हम कश्मीर और जम्मू के हिसाब से अगर आप देखें, कश्मीर और जम्मू, ठीक है, कंपैरेटिवली आपको पता है कश्मीर के जो फोक डांसेस भी हैं और फोक म्यूजिक पे भी कंपैरेटिवली आपके इंपॉर्टेंट ज़्यादा वो हैं, और वहीं से आपका जो सवाल है वो आएगा। कुछ गिने चुने हैं, देखो मैं कुछ लिख देता हूँ आपके लिए। कश्मीर में अगर आप देखेंगे, समझते रहना, number one dance sorry music जो है वो है सूफियाना कलाम, वो है सूफियाना कलाम, ठीक है, सूफियाना कलाम। दोस्तों आपने एक डांस ज़रूर पढ़ा होगा, ठीक है, आपने, और उस डांस का नाम है हाफिज नगमा। हाफिज नगमा मैंने भी आपको पढ़ाया वो डांस। हाफिज नगमा जो है, हाफिज नगमा हमने कहा कि ये एक डिवोशनल डांस है, डिवोशनल डांस है। डिवोशनल डांस का मतलब भक्ति डांस है, एक इबादत से जुड़ा हुआ डांस है। और किसकी इबादत? भगवान की इबादत, अल्लाह की इबादत में म्यूजिक चल रहा है और डांसर जो है डांस कर रहा है। डांस आपको पता है एक आपकी जो फीलिंग्स है उनको व्यक्त करने का, उनको रिप्रेजेंट करने का एक मीडियम है। वैसे ही जिस म्यूजिक पे ये जो डांस आपका किया जाता है, हाफिज नगमा, आपने ये नाम सुना होगा, ख्वाजा मेरे ख्वाजा दिल में समा जा, जोधा अकबर मूवी का ये फेमस गाना है, ठीक है। उसमें आप देखेंगे वो जो डांस है वो हाफिज नगमा, बट ये हाफिज नगमा जिस म्यूजिक के साथ किया जाता है उसको बोलते हैं सूफियाना कलाम। सूफियाना कलाम, सूफियाना कलाम नाम से ही पता लग रहा है भाई सूफी म्यूजिक। ऑफ कोर्स ये म्यूजिक कैसा होगा, सूफी म्यूजिक होगा, क्वाली टाइप ये म्यूजिक आपका रहता है, ठीक है। इनके बारे में हम थोड़े से डिटेल्स और पढ़ लेंगे। नंबर वन, पहली बात तो ये डिवोशनल म्यूजिक होगा, ठीक है, सूफियाना कलाम। दूसरा वेरी फेमस कश्मीर का ये आपका म्यूजिक है इसको बोलते हैं चक्री। इसको क्या बोलते हैं? चक्री। दोस्तों चक्री जब भी अगर आपको मैं बोलूँगा अभी कश्मीर का म्यूजिक इमेजिन करें और आपके जहन में देखो दो इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताता हूँ। अगर मैं बोलूँगा कश्मीर का, जो कश्मीर वाले हैं उनका तो है, मैं बाकी की बात कर रहा हूँ जम्मू डिवीजन में जिनको नहीं पता, अगर उनको बोलो भाई कश्मीरी डांस को इमेजिन करें तो आपके दिमाग में जो डांस आएगा वो आएगा रॉफ, जिसमें लड़कियां एक दूसरे के शोल्डर्स पे आ, कमर में हाथ रख के होती हैं और डांस जो है कभी पाँव की मूवमेंट आगे, कभी पाँव की मूवमेंट पीछे, वो डांस है। इस डांस को एकम्पनी करता है जो म्यूजिक वो है चक्री म्यूजिक। कश्मीरी जो आपका ट्रेडिशनल म्यूजिक है ना, कश्मीरी ट्रेडिशनल म्यूजिक जो है इसको चक्री म्यूजिक बोलते हैं। इसमें आप देखेंगे सितार, वो आपका रबाब का यूज़ होगा, ठीक है, देन सारंग का यूज़ होगा, ठीक है, हारमोनियम का यूज़ होगा, डाफ का, तुम्बक नेर का यूज़ होगा, ठीक है। वो आपको मैं बताऊंगा, इंस्ट्रूमेंट्स भी पढ़ाऊंगा साथ में अभी आपको देखेंगे कौन कौन से इन म्यूजिक्स में इंस्ट्रूमेंट्स भी यूज़ होते हैं। चक्री हो गया, सुफियाना कलाम, चक्री। देन उसके बाद में एक आपका डांस है वन वन, वन वन, ठीक है। वन वन ये ऐसे सॉन्ग्स हैं बेसिकली जो आपको मैरिजेस में सुनने को मिलेंगे। जब भी मैरिजेस होती हैं हमारे घरों में, लड़का हो या लड़की हो, तो आपको पता है सब लोग जो है इकट्ठा होते हैं, प्राइमरीली लेडीज़ लोग इकट्ठे होती हैं, वो जो गाने गाते हैं, वो जो गीत गाते हैं, लेडीज संगीत जिसे हम बोल देते हैं, तो वो वन वन। और इसके अलावा शादियों के अलावा कई सारे और ओकेजन्स पे भी इन गानों को जो है वो गाया जाता है। और एक आप देखेंगे और इम्पॉर्टेंट आपका जो म्यूजिक है वो है लड़ीशा, वो है लड़ीशा। लड़ीशा आपको मैं बता दूं ये एक social evil based, social evil based music है। Social evil based music, social evil based music का मतलब देखो क्या होता है दोस्तों। एक सिंगर है सपोज, इस सिंगर के हाथ में एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसको धुक्कर बोलते हैं, धुक्कर बोलते हैं, ठीक है। धुक्कर क्या है, उसमें एक मेटल की रॉड होती है उसके पास, और इस मेटल की रॉड में इस तरीके के दो रिंग्स लगे होते हैं, रिंग्स, ठीक है, लोहे की रॉड, दो रिंग्स लगी होती हैं, अंगूठियाँ जैसे लगी होती हैं, और उन रिंग्स को जब वो ऐसे ऐसे करते हैं तो आप देखेंगे वो क्या होगा, वो साउंड प्रोड्यूस करेगा, साउंड प्रोड्यूस करेगा। और सोशल लेवल से मेरा मतलब है ये कोई समाज में जो प्रॉब्लमेटिक चीज़ है ना उस मुद्दे को उठा देंगे। फॉर एग्जांपल के लिए मान लो जी गवर्नमेंट की बहुत ज़्यादा करप्शन चल रही है, ठीक है, गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा करप्शन, तो ये सिंगर जो है म्यूजिक के साथ साथ में गाना गा रहा है और इसमें गवर्नमेंट से जुड़े हुए मुद्दे जो है वो उठा रहा है। फॉर एग्जाम्पल के लिए डाउरी है, उसके ऊपर गाना गा रहा है। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप देखेंगे चाइल्ड अब्यूज या फिर आप कह सकते हैं फीमेल इन्फेंटिसाइड है, लड़कियों को मारा जा रहा है, तो उस पर मुद्दे पे कोई म्यूजिक बना दिया। तो दोस्तों ये है आपका लड़ीशा। आपको सिंपल पूछेगा which of the following music जो है based on the social evils, तो ये लड़ीशा है आपका, ठीक है। अब इसकी डिटेल्स हम और पढ़ेंगे। ये चार इंपॉर्टेंट जो म्यूजिक है ये आपको कश्मीर रीजन में देखने को मिलते हैं, ठीक है। वन बाय वन हम इनके बारे में पढ़ेंगे। चले दोस्तों, FOLK MUSIC OF KASHMIR।
नंबर वन है सूफियाना कलाम। सूफियाना कलाम ये कश्मीरी क्लासिकल म्यूजिक भी है, आप इसको बोल सकते हैं। इंडियन, इंडियन क्लासिकल में ये नहीं आएगा, ठीक है, चलो कश्मीरी में बोल सकते हैं। Sufiana Kalam is a classical music of Kashmir, ये भी आपसे सवाल पूछ सकता है, which of the following is the classical music of Kashmir, तो आप बोलेंगे सूफियाना कलाम, ठीक है। Uses its own maqams and accompanied by rabab. Rabab एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद कश्मीरी साज, ये भी एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है। Then संतूर, संतूर का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, एंड डोकरा, ठीक है। The dance based on the Sufiana Kalam is Hafiz Nagma. Hafiz Nagma जिस डांस पे, जिस म्यूजिक पे होता है वो दोस्तों सूफियाना कलाम आपका है, ठीक है। चलो जी, नेक्स्ट आपके पास वन वन, ठीक है। One one literally mean chorus. Chorus का मतलब होता है वो लाइन जिसको आप रिपीट करते हैं बार बार, ठीक है, रिपीट करते हैं बार बार। Is a style of singing used by the Kashmiri people before certain rituals. कुछ इंपॉर्टेंट रिचुअल्स, रीति रिवाज के टाइम पे ये गाने जो गाए जाते हैं, प्राइमरीली सच एज मैरिजेस के टाइम पे, ठीक है जी। One one is sung on a fixed beat, पूरा सेम तरीके की बीट जो है वो चलती रहती है, सेम म्यूजिकल बीट चलती हैं, with a spoken word type rhythm, same rhythm same beat आपकी चलती है। चलो जी, the tune is always the same but depending on which event it is sung at pitch varies, ठीक है। तो बोला कैसा कैसा इवेंट है, शादी होगा तो इसमें थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि प्यार, प्यार वो जो रिदम है वो आपको देखेगा। फॉर एग्जांपल कोई सैड मोमेंट है तो वो पिच आपकी आगे पीछे जो है वो हो सकती है। वन वन आप ये समझ लें कि एक म्यूजिक है, वन वन एक म्यूजिक है, कश्मीर का म्यूजिक है, ज़्यादातर ये शादियों में म्यूजिक को गाया जाता है। सिंपल, बस इतना ही याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपके पास लड़ीशाह। लड़ीशाह एक important story telling music genre है। स्टोरी टेलिंग म्यूजिक जॉनर मतलब क्या है, इस म्यूजिक में, इस सॉन्ग्स, जब ये सॉन्ग चलेगा तो इसमें जो सिंगर होगा वो एक स्टोरी बता रहा होगा और ये स्टोरी जो होगी इसमें सोशल इविल्स को हाईलाइट किया जाएगा, समाज की प्रॉब्लम्स को हाईलाइट किया जाएगा। Important, these songs are utterly humorous, और बोल रहा है ये बड़े-बड़े मुद्दों को उठा देता है लेकिन हंसी मजाक में, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका दोस्तों। सोशल इविल्स को टारगेट करता है लेकिन हंसते हंसते, ठीक है, जिसमें से, जिसकी वजह से लोग आप देखेंगे हंसेंगे भी और उनको एक मैसेज भी मिलेगा, ठीक है। चलो दोस्तों, it is sung with a musical instrument called dhukkad, very important, dhukkad याद रखेंगे, धुक्कड़ या धुक्कड़, ठीक है। ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, किस म्यूजिक में यूज होता है, लड़ीशाह में, धुक्कड़। ये ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट है consisting of two metal rods and rings. अच्छा सॉरी, टू मेटल रिंग्स होंगे और एक रॉड है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये देख लें आप, ठीक है, ये एक मेटल की रॉड है और इनके पास एक रिंग है दोस्तों, ठीक है। मेटल की रॉड दो रिंग्स है, तो रिंग्स को मेटल के साथ में जब लगेंगे तो वो साउंड प्रोड्यूस करेगा दोस्तों।
नेक्स्ट है आपके पास चक्री, ये देख सकते हैं आप, ये आपने बड़ा कॉमनली ये म्यूजिक फॉर्म देखा होगा दोस्तों, हर जगह पे होता है दोस्तों, हर जगह पे, शादियों में भी बजाया जाता है, मेहंदी रात पे भी बजाया जाता है दोस्तों, कई और इवेंट्स पे भी बजाया जाता है। Chakri is one of the most popular type of traditional music played in Jammu and Kashmir, primarily Kashmir. Chakri is responsible responsorial song from with instrument parts which is played with instrument like harmonium, rabab, sarangi, ghatam, ठीक है। घातम का मतलब आपका घड़ा होता है ना, घड़ा, घड़ा डोगरी में बोलते हैं गागर, ठीक है, वो which is popularly known as noth in Kashmiri, noth, ठीक है। चलो जी, मे बी प्रोनाउंसिएशन इधर उधर थोड़ी सी हो सकती है, चलो जी। और उसके बाद अच्छा ये लिखा है द गैगर, ये गैगर, ये अच्छा ये नहीं है, ये घाटम अलग चीज़ है, गागर एंड तुम्बकनार, तुम्बकनार, ठीक है, तुम्बकनार आप देखेंगे इस तरीके का एक इंस्ट्रूमेंट होता है तुम्बकनार, इस तरीके से, और इसको आप देखेंगे सेंट्रल एशिया में ज़्यादातर इसको बजाया जाता है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है, एक डफली जैसा होता है उसको ऐसे बजाते हैं, ठीक है, आपको लग जाएगा, अभी दिखाऊंगा आपको मैं, don't worry. And the चिमटा, चिमटा समझते हैं आप, चिमटा ऐसे वो रोटियां भी सेकते हैं जिससे हम बड़ा वाला चिमटा होता है, ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं चक्री म्यूजिक में, ठीक है जी। It is performed in folk and religious fairs, ठीक है जी, by the Kashmiri Muslims and Pandits as well. Chakri was also used to tell stories like fairy tales and the famous love stories. बोल रहा है इस म्यूजिक में फेमस लेजेंडरी जो टेल्स हैं, जो कहानियां हैं, वो भी गायकर सुनाई जाती हैं, जैसे कि यूसुफ जुलेखा, लैला मजनू, ये कहानी है, ये लव स्टोरीज हैं, ठीक है, याद रखना। It is very important part of Henna night, मतलब मेहंदी रात जो होती है, जिसे मेहंदी रात बोलते हैं, मे बी प्रोनाउंसिएशन इधर उधर, please forgive me, during the weddings. तो आप देखेंगे ये म्यूजिक हो गया चक्री। देखो ये म्यूजिक से तो आपको सवाल पूछेगा, आपको इंस्ट्रूमेंट से भी सवाल पूछा जाएगा, बिलीव मी, जब आएगा ना अगली बार एग्जाम में तब आके तुम मुझे thank करोगे, सर आपने कहा था आएगा आएगा, ठीक है जी। चलो जी, नाउ ये थे इंपॉर्टेंट म्यूजिक्स, ठीक है, सूफियाना कलाम, चक्री, वन वन, और इसके बाद में आपका लड़ीशा। सोशल लेवल पे बेस्ड लड़ीशा है, डिवोशनल धार्मिक जो है वो सूफियाना कलाम है दोस्तों। नॉर्मल कश्मीरी जो म्यूजिक है वो आपकी चक्री है दोस्तों। शादियों वगैरह में जो गाने वाने जो गीत वीत होते हैं उनको हम वान वान बोलते हैं। बस इतनी ही इंपॉर्टेंट बातें याद करनी। नाउ इस कश्मीर में जितने भी म्यूजिक्स हैं उसमें कुछ कॉमन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो हैं वो यूज़ होते हैं, उनके बारे में भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। लेकिन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट पढ़ने से पहले आप समझें कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कितने तरीके के होते हैं, थोड़ा सा आप ये समझें। देखो अगर आप म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की कैटेगराइजेशन करें, अगर आप उसकी क्लासिफिकेशन बनाएं, तो नंबर वन आपके जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो होते हैं स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स। स्ट्रिंग, स्ट्रिंग का मतलब जिसमें तारें होती हैं, जिसमें तारें होती हैं, उन तारों को आप जब छेड़ते हो तो वो साउंड प्रोड्यूस करती हैं। क्लासिक एग्जाम्पल आपको दे दूं तो आप सभी ने देखा है तो गिटार, गिटार वो स्ट्रिंग होता है, ठीक है। दूसरा जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है दोस्तों उसको बोलते हैं विंड इंस्ट्रूमेंट्स। उसको क्या बोलते हैं? Wind instrument. विंड मतलब उनमें हवा भरी जाती है, उनमें हवा ब्लो की जाती है। फॉर एग्जाम्पल के लिए फ्लूट, फॉर एग्जाम्पल के लिए सैक्सोफोन, ठीक है। तो इसमें क्या है, आप ब्लो करते हो हवा, इनको बोलते हैं विंड इंस्ट्रूमेंट्स। तीसरा होता है आपका percussion, percussion instrument, percussion instrument, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, आप स्ट्राइक करते हो, मारते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ढोलक पीटोगे ना, जब पीटोगे ना किसी चीज को पीटोगे, आप पीट आप हाथ भी सकते हैं या किस और रॉड वॉड से पीट सकते हैं। नगाड़े हैं जितने आपने देखे हैं, डफली आपने देखा होगा, तुम्बक नार है आपने देखा होगा, घड़े को बजा रहे हैं, पीट रहे हैं, खुद ही तो बजा रहे हैं हाथों से, तो वो है परकशन इंस्ट्रूमेंट, परकशन। तो ये तीन तरीके के इंस्ट्रूमेंट होते हैं, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट, विंड इंस्ट्रूमेंट और परकशन इंस्ट्रूमेंट। दोस्तों आपको एक सवाल ये भी पूछ सकता है, which of the following, for example आपको बोलेगा rabab belong to which of the following type of instrument, तो आप बोलेंगे रबाब क्या है, एक स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है। क्या है? स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है। तो इस तरीके से आपको सवाल पूछे जा सकते हैं। ये तीन इंपॉर्टेंट टाइप्स आप याद करेंगे, ठीक है। Now let's, uh, discuss important traditional musical instruments. Number one, very famous rabab. Kashmir का सबसे इंपॉर्टेंट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है दोस्तों रबाब। पहले तो आप रबाब की पिक्चर देख लें दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे इसके बीच में आपको दिखाई नहीं दे रही होंगी, इस तरीके से ये पतली पतली स्ट्रिंग्स हैं दोस्तों लगी हुई, ठीक है। चलो जी, द रबाब और rubab is about three and half feet long. ये आपको लेंथ ब्रेथ नहीं इसकी याद करनी, ठीक है। हैज थ्री स्ट्रिंग्स, तो आपको कम से कम ये बात तो याद रखनी है, ये एक स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है रबाब, ठीक है। It is, uh, made of mulberry wood, एक लकड़ी है आपकी, ठीक है। While goat's intestinal skin is use to make the strings, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पे एनिमल प्रोडक्ट्स की इंटेस्टाइन को यूज करके पतले पतले उसमें ऐसे स्ट्रिंग जैसे एक थ्रेड जैसा बना के यूज किया जाता है, ठीक है। दूसरी चीजें भी ये ट्रेडिशनली, बट आपको ये चीज देखने को मिलेगी यहाँ पे। It came to valley from Afghanistan. Afghanistan का एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है रुबाब, और अफगान रूल भी कश्मीर में रहा, तो आपको पता है जब रूल दूसरे मुल्क का रूल स्टैब्लिश होता है तो उसके चलते आर्ट एंड क्राफ्ट्स भी ट्रैवल करते हैं, कल्चर भी ट्रैवल करता है दोस्तों, ठीक है जी। चलिए, तो ये हो गया हमारा रबाब स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट। नेक्स्ट है हमारे पास संतूर। संतूर भी एक अनदर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है when we talk about Kashmiri music. चलें, santoor important, uh, accompaniment for the Kashmir folk and Sufiana music, इसमें इंपॉर्टेंट है। चलो जी, instrument is trapezoidal in shape with 12 wires and 12 knobs on the sides. Wires and knobs का मतलब होता है ये तारें होती हैं, नॉब्स मतलब इनको ये कसने के लिए ठीक है, वो जो नॉब्स होती हैं उनको बोलते हैं, ठीक है। इसमें आपको नहीं जाना, आप संतूर ये देख लें, ये जो है ये संतूर आपका बजाया जा रहा है, ठीक है। ये नॉब्स देख सकते हैं ऊपर और स्ट्रिंग्स होते हैं, ये भी संतूर भी एक स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट होता है दोस्तों, ठीक है। चलो दोस्तों नेक्स्ट, साज ए कश्मीर, अगला इंस्ट्रूमेंट है साज ए कश्मीर। नाम से ही पता लग रहा है साज का मतलब भी इंस्ट्रूमेंट होता है, तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ कश्मीर। चलो, it is also a string instrument, ये भी एक तार वाला इंस्ट्रूमेंट होता है। Round in shape, decorated using ivory, played it with a bow similar to the violin. एक ही इंपॉर्टेंट बात याद कर लो आप, साज ए कश्मीर जो है इट इज़ अ वायलिन। ये क्या होता है? वायलिन। जैसा वायलिन आपने ज़रूर देखा होगा, ऐसे ऐसे करके वो यूरोप में ज़्यादातर बजाते हैं वायलिन आपका। वायलिन की ही शेप का एक इंस्ट्रूमेंट आपको कश्मीर में देखने को मिलेगा, साज ए कश्मीर। और ये इस तरीके से गोल होता है, ये देख लें, इसको बजाने के लिए ये स्टिक को यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पे बीच में स्ट्रिंग्स हैं, यहाँ पे साइड में इसकी नॉब्स भी लगी हैं इसको कसने के लिए दोस्तों। ये है साज ए कश्मीर। नेक्स्ट है हमारे पास दोस्तों तुम्बक नार। तुम्बक नार वेरी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट। ये तुम्बक नार अगर आप देखेंगे आजकल तो ये, ये वैसे तो अगर आप इसको देखोगे ट्रेडिशनली ये मिट्टी का बना हुआ है, ये मिट्टी का बना हुआ है और मिट्टी के बनने के बाद में इसके ऊपर किसी एनिमल की स्किन लगाई जाती है। जितनी भी ढोलक वगैरह होता है ना, मैं आपको बता दूं, जितना आपका ढोलक है, ढोलक वगैरह होते हैं, ढोल जो होते हैं, इनके जो साइड में जिनको बजाते हैं वो एनिमल स्किन नहीं होता, ज़्यादातर वो बकरी, शीप, उनकी स्किन जो है वो लगाई जाती है, ठीक है, और वो साउंड प्रोड्यूस करती है दोस्तों। आजकल प्लास्टिक का भी यूज़ हो रहा है, कई और चीज़ों का भी इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं, ट्रेडिशनली ये था। और आजकल अगर आप ये देखें ये मिट्टी का बना हुआ है। कश्मीरी जो था आपका ये तुम्बक नार ओरिजिनल आज भी ये मिट्टी से बनता है, लेकिन कहीं कहीं आपको ये प्लास्टिक मेटल बॉडी में भी देखने को मिलता है, ठीक है। चलो जी, Tumbak Nar is a drum made of baked clay, मिट्टी का बनता है, with it base made from sheep skin, ठीक है, शीप की स्किन जो है, भेड़ की स्किन से ये बनता है दोस्तों, ठीक है। बहुत ये बसता है, आप देखेंगे सेंट्रल एशिया में भी आपको ये देखने को मिल जाएगा, बहुत बजाते हैं इसको, ठीक है। और कभी आपने अक्सर ऐसा कुछ बैली डांस देखा होगा, आपने बैली डांस देखा होगा, तो बैली डांस जिस पे होता है वो धुम धुम करके <laughs> बजता है, तुम्बक नार वो इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक है। चलो चलो जी नेक्स्ट चलते हैं तुम्बक नार। अगला है डाफ। डाफ जिसे आप डफली भी बोलते हैं, डफली वाले, डफली बजाओ, आपने गाना सुना होगा, मैं नाचूंगी तुम बजाओ, ऐसा वाला, तो ये आप डफली देख सकते हैं, ठीक है। ये भी आप देखेंगे एनिमल स्किन जो है इसमें यूज़ की जाती है और इसमें इस तरीके से मेटल के छोटे-छोटे इस तरीके से ये रिंग्स जैसे यूज़ करते हैं, तो दोनों की आवाज़ यहाँ पे आती है। It is a musical instrument consisting of a round frame with pairs of metal jingles, ये जिंगल्स हैं आपकी, attach to it and a translucent head made of plastic और गोट स्किन।
ये भी दोस्तों आप देख सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपके पास सितार। नेक्स्ट आपके पास सितार। सितार कॉमनली आप सभी ने देखा होगा, इसके बारे में सुना होगा। Usually played by folk artist, Kashmiri sitar has a long body, seven strings, smaller in size than the Indian sitar. Very simple. Kashmiri sitar जो है हूबहू इंडियन सितार की तरह ही है, लेकिन कंपैरेटिवली छोटा होता है उससे दोस्तों। ये आप देख सकते हैं सितार, ठीक है, ये सितार आप देख सकते हैं। अगेन ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है। डाफ कौन सा इंस्ट्रूमेंट है दोस्तों? परकशन इंस्ट्रूमेंट है दोस्तों, ठीक है जी। उसके पहले तुम्बकनार कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? परकशन इंस्ट्रूमेंट है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपके पास कश्मीरी सारंग। कश्मीरी सारंग सिमिलर टू सारंगी। एक सारंगी एक इंस्ट्रूमेंट होता है, ये पिक्चर आप देख सकते हैं, ठीक है, ये भी वायलिन की तरह ही आपको देखने को मिलता है। दो स्मॉलर इन साइज, जो कश्मीरी सारंग है वो ओरिजिनल जो एक्चुअल सारंग होता है उससे छोटा होता है। This musical instrument of Jammu and Kashmir is mulberry और टीक वुड, ठीक है, and hollow from inside, create soothing pleasant music. छोड़ दो दोस्तों। नेक्स्ट आपके पास सुरनाई। नाउ दोस्तों ये आपका एक विंड इंस्ट्रूमेंट है। Surnai is a wind instrument. इसमें आप देखेंगे ब्लो करोगे, हवा आपको ब्लो करना पड़ेगा, सुरनाई, ठीक है। सुरनाई अगर आप देखेंगे, Kashmiri musical instrument is a wooden pipe around 18 inches in length, 7 outlet holes. यहाँ पे आपको ये इस तरीके से होल्स देखने को मिलेंगे, जैसे फ्लूट में भी होल्स होते हैं, ये भी आप देख सकते हैं दोस्तों। आगे से ये इसका माउथ है, यहाँ से ब्लो की जाएगी हवा और ये मेटल लगा हुआ है, यहाँ से हवा आपकी बाहर निकलेगी और साउंड प्रोड्यूस होगी। Blowing hole and bell shaped outlet, ये है दोस्तों आपकी बेल शेप्ड आउटलेट, सुरनाई। नेक्स्ट दोस्तों नगाड़ा, बड़ा वाला जो ढोल होता है बड़ा वाला, उसको नगाड़ा बोलते हैं और इसको स्टिक्स के साथ में पीटा जाता है दोस्तों, नगाड़ा, ठीक है। Similar to the dhol and said to be form of ancient instrument and dundubhi, instrument instrument है dundubhi. Sound is created by striking the nagada with a piece of wood. आपको पता ही है इसको लकड़ी के साथ पीटा जाता है, फिल्मों में भी आपने इसको ज़रूर देखा होगा दोस्तों। नेक्स्ट आपके पास एक और इंस्ट्रूमेंट, वो है स्वरनाई। स्वरनाई, स्वरनाई इज हुबहू सिमिलर टू शहनाई, ठीक है, सिमिलर टू शहनाई। शहनाई क्या होता है मैं आपको बता दूं, ये भी एक छोटी सी पिंपनी जैसी आपको देखने को मिलेगी, फ्लूट के जैसी ही होती है, ठीक है, वही होती है। Known as shehnai in Kashmir music, it is wooden with 9 holes through a square near its mouth, air is blow to create sound. ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट हैं, आप याद करेंगे इसको। कश्मीरी साज मैंने आपको दिखाया, रबाब आपको दिखाया, सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट, सारंग आपको दिखाया, देन तुम्बकनार दिखाया, डाफ दिखाया, ये सारे इंस्ट्रूमेंट आपको आपके जहन में रखने हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद मैं आपको बता दूं इसका पीडीएफ जो है वो मैं आपको, सॉरी, वो आप ऐप से ले लेना, वो आप ऐप से ले लेना, ठीक है जी। उसके लिए आपको क्या करना है, Studynorms ऐप डाउनलोड करना है, Studynorms, ठीक है जी, Studynorms, red and black colour का वहाँ पे लोगो होगा। Studynorms को आप डाउनलोड करेंगे, वहाँ पे आप फ्री मटेरियल में जाएंगे, ठीक है, फ्री मटेरियल में जाएंगे, फ्री मटेरियल में जाके वहाँ पे इसका पीडीएफ जो है वो आपको मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है जी। चलो दोस्तों, अच्छा उसके साथ टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स मैं आपको देता हूँ, आपके ऐप का भी लिंक दे दूंगा, Instagram का भी लिंक है उसमें, और उसमें टेलीग्राम का भी लिंक है, सारे लिंक उसमें आपका होते हैं, ठीक है। चलो दोस्तों, तो ये थे कश्मीर के इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स और म्यूज़िक। नाउ कुछ दो चार इंपॉर्टेंट म्यूज़िक जो है वो जम्मू रीजन के भी आप देख लें, not much important, ये यूजुअल आपको पता ही होगा दोस्तों, ठीक है। चलो मैं आपको पहले थोड़ा बताता हूँ। देखो दोस्तों, मान लो जी जो म्यूज़िक है ना, एक होता है लड़के की शादी, एक होती है लड़की की शादी, ठीक है। तो जब लड़की की शादी होती है तो लड़के के शादी में कुछ म्यूजिकल जो है आपको सॉन्ग्स जो हैं लेडीज संगीत में वो गाए जाते हैं, और ज़्यादातर जब उसको सहरा जो है वो बांधा जाता है तो उसके जो रिलेटिव्स हैं वो एक म्यूज़िक गाते हैं, वो गाना गाते हैं, उसको हम डोगरी में यूजुअल उसको हम क्या बोल देते हैं, घोड़ियाँ बोल देते हैं, घोड़ियाँ, घोड़ियाँ या घोड़ियाँ, हिंदी में बोलते तो घोड़ियाँ, ठीक है जी। घोड़े पे बैठता ना वो, घोड़ी पे बैठता ना, घोड़ी पे, जब वो घोड़ी पे बैठता है सारा वारा बांध के, ठीक है, तो उसको बोलते थे इसलिए घोड़ियाँ, घोड़ियाँ म्यूजिक है, ठीक है। Then girl की शादी होती है जब उसके हस्बैंड जो उसके घर में आता है उसको लेने के लिए, then उसकी शादी होती है, फेरे वेरे होते हैं, तो उस टाइम पे आप देखेंगे सुहाग गाए जाते हैं, वो जो म्यूजिक होता है उसको बोलते हैं सुहाग। तो लड़के की शादी होगी तो घोड़ियाँ गाएंगे, लड़की की शादी होगी तो सुहाग गाएंगे दोस्तों, ठीक है। दो ये म्यूजिक हो गए। और इसके अलावा कुछ डिवोशनल म्यूजिक्स होते हैं, जैसे कि दोस्तों कीर्तन का नाम सुना होगा आपने, कीर्तन का नाम सुना होगा दोस्तों, ठीक है, आ, कीर्तन होता है, देन सत्संग होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों। नंबर वन है बधाई। बधाई का मतलब होता है कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है। तो डिफरेंट ओकेजन्स पे कॉन्ग्रेचुलेशंस जो है वो की जाती हैं through music. They are sung in the occasion of special ceremonies. वो शादी भी हो सकती है, वो बर्थडे भी हो सकता है, वो कुछ भी प्रोग्राम हो सकता है, बधाई। देन घोड़ी, sung when brides groom wear sehra, ठीक है। चलो जी, सुहाग, they are sung by women in bride's house during pheras. फेरे, जो उसकी शादी होती है ना उसको बोलते हैं फेरे, ठीक है, आपने देखा होगा। देन है भेंट। भेंट का मतलब होता है ऑफरिंग्स, भेंटा डोगरी में बोलते हैं पेटा, समझ रहे हैं? भेटां गान, भेटां लाओ जी, माता दियां भेटां लाओ, ठीक है। वो क्या है? भेंट जो है वो है devotional songs in the praise, in the praise of goddess, जो माता होती हैं, ठीक है। एग्जाम्पल काली माता है, सरस्वती माता है, डिफरेंट जितनी भी माता हैं, उनके प्रेज में, उनके रिस्पेक्ट में जो म्यूज़िक जो लगाया जाता है, गाने लगाए जाते हैं, उनको भेंटे बोलते हैं, ठीक है, भेंट बोलते हैं। और कीर्तन, कीर्तन का मतलब बस ये होता है कि जब हम कोई भी प्रोग्राम होता है तो उससे पहले इबादत करते हैं, सब लोग बैठ के ढोलक वोलक लेके गाने वाने गाते हैं, thanks गिविंग होती है, तो वो जो सॉन्ग्स होते हैं भगवान के उसे हम कीर्तन बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। वो कोई भी भगवान हो सकते हैं। These are the music of Jammu and Kashmir along with some important instruments. Examination point of view से इंपॉर्टेंट है भाई, तुमसे पूछा जाएगा, मानो तुम ना मानो, ठीक है। पीडीएफ के लिए ऐप से इसको ले लो आप, फ्री मटेरियल, उधर और भी कई सारा फ्री मटेरियल होगा, उधर से आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। Thank you and have a nice day.